अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द हैंगमैन, और ये कार्ड कहीं स्टक एनर्जीज की बात करता है, अपना नज़रिया चीज़ों को देखने के बदलने की भी बात करता है और कहीं एक पॉज भी लेने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही मई स्टार्टिंग में आप लोगों के लिए भी Aries रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ Aries के लिए हो सकता है कि जानबूझ के आपने एक पॉज लिया, कहीं आप थोड़ा सा चीज़ों को डिफरेंट एंगल से देखना चाह रहे हैं या फिर समझना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत स्टक इस Relationship में किसी चीज़ से रिलेटेड महसूस कर रहे हैं, और जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, कहीं डीपर लेवल के लिए कॉन्टेम्पलेशन का कार्ड कहता है मन में बहुत एक सोच रहती हुई दिख रही है, कहीं एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा कहीं, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स आप Partner के लिए इस Relationship के लिए नहीं ले रहे हैं। और कुछ के लिए देखिए इसका रीज़न ये भी रह सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है आपके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, बहुत कुछ करना चाह रहे हैं, कहना चाह रहे हैं, नहीं कह पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपने अगेन जानबूझ के पॉज लिया है और बहुत मन में एक गहरी सोच रहती हुई दिख रही है।
चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं एंड कहीं मिड मे में इसी एनर्जीज में से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, यानी कि बहुत एक हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है। Love yourself and the sun के कार्ड्स एक दो चीज़ें कहते हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि पीछे आप खुद को इग्नोर कर रहे थे, खुद पे इतनी अटेंशन नहीं दे रहे थे, अपने से ज़्यादा Partner को आप प्रायोरिटाइज कर रहे थे और कहीं you know subtle level पे ये चीज़ आपको परेशान कर रही थी या फिर इस चीज़ की वजह से थोड़ा सा आप अच्छा नहीं महसूस कर रहे थे और मिड मे में आप खुद के ऊपर फोकस कर रहे हैं, खुद को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं और यही चीज़ कहीं एक हैप्पीनेस, एक जॉय आपकी लाइफ में लेकर आ रही है। और कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं जो भी आप बहुत टाइम से इस Relationship में चाह रहे हैं उस हिसाब से चीज़ें हो रही हैं, you know जिस चीज़ को आप अहमियत दे रहे हैं वो चीज़ कहीं इस Relationship में हो रही है और ये या फिर अदरवाइज़ कोई भी रीज़न हो सकता है, एक हैप्पीनेस जॉय आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है, बहुत ज़बरदस्त एक खुद पे कॉन्फिडेंस आता हुआ दिख रहा है, बहुत आप चीज़ों को लेकर श्योर होते हुए दिख रहे हैं, एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी इस Relationship से रिलेटेड, Partner से रिलेटेड या फिर सेल्फ से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। और कहीं देखिए मिड मे में फिर से कहूँगी आप सेल्फ को काफ़ी अहमियत, काफ़ी प्रेफरेंस, काफ़ी प्रायोरिटाइज करते हुए दिख रहे हैं, जो कि कहीं इंपॉर्टेंट भी होता है, यानी कि अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो बहुत अच्छा कर रहे हैं। लेकिन एंड मे के लिए intimacy and four of pentacles के कार्ड्स कहते हैं कि आप मन ही मन Partner के साथ क्लोजनेस चाह रहे हैं, इंटीमेसी चाह रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है आप या तो अपने लव अफेक्शन को पकड़ कर बैठे हुए हैं, यानी कि उतना एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, या फिर किसी बात को, किसी चीज़ को आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है, या फिर एक अटैचमेंट आप Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, जो भी हो कहीं उतने एक्सप्रेसिव अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को लेकर नहीं हो रहे हैं। अब देखिए एक कंबाइंड तरीके से सारे ही कार्ड्स को देखें तो अप्रैल मंथ में आपने पॉज लिया हुआ है, सेल्फ को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को उतना नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, कहीं you know एक रिजिड फिक्सेटेड भी कुछ चीज़ों को लेकर हो रहे हैं, मन ही मन एक इंटीमेसी या फिर एक क्लोजनेस Partner के साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। अब देखते हैं कि Partner की क्या एनर्जीज हैं। और देखिए Partner के लिए यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन एंड द मैजिशियन के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं आपके Partner बहुत स्मार्टली चीज़ों को डील कर रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़े कंट्रोलिंग, थोड़े डोमिनेटिंग भी हो सकते हैं कुछ Aries के Partner, जहाँ पे अपने हिसाब से चीज़ें चाहते हुए दिख रहे हैं। आप देखिए कहीं मिड मे के लिए देखें तो आप भी कहीं सेल्फ को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं इन अ गुड वे, लेकिन आपके Partner के लिए थोड़ा सा एक मैनिपुलेशन रहती हुई दिख रही है। और अगर ऐसा आप भी Aries महसूस करें तो ज़रूर इस चीज़ को आप इग्नोर ना करें, क्योंकि क्या होता है ना, स्टार्टिंग में हमें समझ में तो आ रहा होता है, लेकिन हम इस चीज़ पे इतनी अटेंशन नहीं देते हैं, फिर बाद में हम बहुत परेशान होते हैं।
तो यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड कहीं एक फिर से कहूँगी उनकी तरफ से मैनिपुलेटिव एनर्जीज की बात करता है और आइडेंटिफिकेशन का कार्ड एक दो चीज़ें अगेन कहता है, या तो अपनी आइडेंटिटी, अपनी एक you know पहचान उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रह रही है, या फिर छोटी-छोटी सी चीज़ों को लेकर वो बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। होता है ना छोटी-छोटी चीज़ों को कभी हमने पॉजिटिव वे में पकड़ लिया, कभी हमने नेगेटिव वे में पकड़ लिया, और बहुत छोटी-छोटी सी चीज़ों को लेकर केयरफुल, अटेंटिव, अलर्ट भी वो होते हुए दिख रहे हैं। एंड मिड मई के लिए looking at one another and queen of pentacles reverse के कार्ड्स कहते हैं कि काफ़ी प्रैक्टिकल हो रहे हैं, काफ़ी रियलिस्टिक हो रहे हैं और कहीं you know materialistic tangible चीज़ों को बहुत अहमियत भी दे रहे हैं इन अ पॉजिटिव और इन अ नेगेटिव सेंस। और देखिए कहीं आपको पीछे मुड़ मुड़ कर भी देख रहे हैं। होता है ना कि ना तो कम्प्लीटली आ रहे हैं ना कम्प्लीटली जा रहे हैं, आपको एक्सप्रेस भी कर रहे हैं और फिर you know पूरी तरीके से इस Relationship में नहीं आ रहे हैं। तो कहीं देखिए नटशेल में आपके साथ Relationship चाह रहे हैं, आपसे एक कनेक्शन बनाए रखना चाह रहे हैं, आपको छोड़ना भी नहीं चाह रहे हैं, लेकिन काफ़ी प्रैक्टिकल, काफ़ी रियलिस्टिक होते हुए दिख रहे हैं, काफ़ी you know जो एक टैंजिबल चीज़ें होती हैं उनको अहमियत देते हुए दिख रहे हैं। और शायद इसीलिए the initial difficulty and ace of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं कि उनके मन में प्यार है या फिर वो इस Relationship को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, कहीं मैरिज, एंगेजमेंट, टुगेदरनेस आपके साथ चाह रहे हैं, लेकिन you know एक इश्यूज और प्रॉब्लम्स भी फेस कर रहे हैं, या फिर जो इश्यूज और प्रॉब्लम्स हैं उनको अपफ्रंट होके नहीं डील कर पा रहे हैं, या टीदिंग इश्यूज रह रहे हैं, या you know start नहीं कर पा रहे हैं, पहल नहीं कर पा रहे हैं, इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। तो देखिए initial difficulty and ace of cups reverse के कार्ड्स कहीं बिगनिंग की बात करते हैं, इनफैक्ट दोनों ही कार्ड्स बिगनिंग की बात करते हैं। तो उनकी तरफ से जो एक शुरुआत होनी चाहिए, उनकी तरफ से एक जो you know उनको रेसिप्रोकेट करना चाहिए, वो वो नहीं करते हुए दिख रहे हैं। कहीं एंडिंग कर रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कुछ Aries के Partner लिटरली एंड कर रहे हैं किसी चीज़ को। अब देखिए ये सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए किसी लेवल पे ये Relationship हो सकता है। मैं ये नहीं कह रही हूँ ब्रेकअप हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे ब्रेकअप का कोई कार्ड नहीं है, बट येस कभी-कभी उनकी सोच में, कभी-कभी जब सामने वाले की सोच में ऐसा चल रहा होता है कि भाई एंड कर दो, कोई बात नहीं, इसको छोड़ दो, तो ऐसी सी एक सोच उनके मन में रहती हुई दिख रही है और काफ़ी डिफ़िकल्टी या प्रॉब्लम उनको हो रही है इस Relationship को आगे लेकर जाने में। और अब देखते हैं कि मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे कोहेजन का कार्ड कहता है कि आप दोनों ही एक दूसरे का साथ चाह रहे हैं, टुगेदरनेस चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप चाह रहे हैं, यूनियन चाह रहे हैं, मिलन एक दूसरे के साथ चाह रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड देखिए डिस्कशंस हो सकता है आप दोनों के बीच में हो रहे हैं, या फिर आपका कोई लव्ड वन या आपके Partner का कोई लव्ड वन भी इन्वॉल्व हो रहा है। हो सकता है किसी से काउंसलिंग ले रहे हैं, एडवाइस ले रहे हैं या फिर चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से जो भी चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं वो आप करते हुए दिख रहे हैं। तो कहीं you know discussions हो रहे हैं और खाली फन मज़ा मस्ती वाले डिस्कशन नहीं हो रहे हैं, कॉन्क्रीट लेवल पे कॉन्क्रीट you know चीज़ों को लेकर डिस्कशंस हो रहे हैं, यानी कि जो चीज़ें वाकई में इंपॉर्टेंट हैं, जो चीज़ें वाकई में ज़रूरी है बात करना, उनके बारे में बातचीत आप दोनों कर रहे हैं और कहीं किसी और की भी इन्वॉल्वमेंट रहती हुई दिख रही है। वो तीन लोग हो सकते हैं, तीन से ज़्यादा भी हो सकते हैं। और कहीं देखिए मिड मे के लिए friendship and two of wands के कार्ड्स कहते हैं कि आप दोनों ही बहुत कॉन्फिडेंट इस Relationship को लेकर महसूस कर रहे हैं, या फिर आप दोनों में से किसी एक की एनर्जीज हो सकती हैं और इसी कॉन्फिडेंस के साथ चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, यानी कि जिस भी लेवल पे आपका Relationship है उससे नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। अगर आप लोगों की अभी बातचीत हुई है तो you know dating करने के बारे में सोच रहे हैं, अगर ऑलरेडी डेटिंग कर रहे हैं तो फिर कमिटमेंट के बारे में सोच रहे हैं, या कमिटमेंट से रिलेटेड आप लोगों के माइंड में चीज़ें रह रही हैं और उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, ऑलरेडी कमिटेड हैं तो शादी मैरिज से रिलेटेड बातचीत हो रही है, उस डायरेक्शन में you know discussions हो रहा है और चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं। तो देखिए जिस भी लेवल पे हैं उससे नेक्स्ट लेवल पे चीज़ों को लेकर जाना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए फ्रेंडशिप का कार्ड कहता है प्यार से भी ज़्यादा आप दोनों के बीच में एक बहुत गहरी दोस्ती रहती हुई दिख रही है और कहते भी हैं प्यार से ज़्यादा बड़ी दोस्ती होती है। तो बहुत एक डीप कनेक्ट, बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट, बहुत एक गहरी दोस्ती आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए एंड में के लिए fervour and the star reverse के कार्ड्स कहते हैं डीपर लेवल के लिए आप दोनों ही बहुत एंथुजियास्टिक, बहुत एक्साइटेड इस Relationship को लेकर, चीज़ों को लेकर, जो भी अभी हमने देखा कि आप लोग नेक्स्ट लेवल पर चीज़ों को लेकर जाना चाह रहे हैं उससे लेकर एक एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म महसूस कर रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों में से कोई एक थोड़े से नेगेटिव हो रहे हैं, थोड़े से होपलेस हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हो सकता है, नेगेटिव तरीके से चीज़ों को देख रहे हैं, परसीव कर रहे हैं, या फिर you know किसी लेवल पे थोड़ा सा एक डायरेक्शनलेस महसूस कर रहे हैं, तो छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं एंड मे में। और अगर इन्हीं इश्यूज को पॉजिटिवली डील किया जाए, थोड़ा सा पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखा जाए, थोड़ा सा क्लैरिटी रखते हुए चीज़ों को आगे बढ़ाया जाए, तो जो भी इश्यूज़ में एंड में हैं उनको रिजॉल्व किया जा सकता है, उनको सॉल्व किया जा सकता है, चीज़ों को बेहतर करा जा सकता है। और मैंने हमेशा कहा है टैरो गाइडेंस के लिए होता है, और अगर ऐसा ही कुछ आप लोग भी महसूस करें Aries, तो ज़रूर कैसे चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं उस पर फोकस करें। क्योंकि देखिए जो भी आप दोनों की एनर्जीज हों, कहीं मई मंथ ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है, सिवाय द स्टार रिवर्स के कार्ड के। और द स्टार रिवर्स का कार्ड कहीं नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड की बात करता है, थोड़ा सा यू नो डायरेक्शनलेस महसूस करने की बात करता है, थोड़ा सा क्लैरिटी नहीं होने की बात करता है। और इन्हीं चीज़ों पे अगर कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ फोकस करके इम्प्रूव करा तो Relationship में जो इश्यूज हो सकते हैं उनको भी बेटर कर सकते हैं और आप लोगों के Relationship में चीज़ें बेहतर हो सकती हैं, यानी कि जो भी छोटे-मोटे इश्यूज़ हैं उनको आप अवॉइड कर सकते हैं। तो ये था Aries आप लोगों के लिए मई 2024 की लव Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।